नमस्कार किसान भाइयों, D Garden में आप सभी किसान भाइयों का एक बार फिर से स्वागत है और आप बने हुए डीवी दामा के साथ।
किसान भाइयों, सरसों की फसल से अच्छी पैदावार लेने के लिए सरसों की बुआई करते समय हमें सिंगल सुपर फास्फेट का उपयोग करना चाहिए या डीएपी का, इस वीडियो में मैं सारी बातें करने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात करूँगा, अगर आप बुआई करने जा रहे हैं तो सरसों की फसल बुआई करने से पहले अगर आपके पास में गोबर खाद है तो आपको बुआई से पहले अपने खेत में गोबर खाद का उपयोग कर लेना चाहिए। प्रति एकड़ के हिसाब से आप 8 से 10 टन गोबर की खाद अपने खेत में डाल करके बुआई कर सकते हैं। इससे किसान भाई होगा क्या, जो आप रासायनिक उर्वरक अपनी फसल में डालते हैं अगर उनकी मात्रा आप कुछ कम भी ले लेते हैं तब भी वे काफ़ी अच्छे से काम करने लगती है। लेकिन अगर आपके पास में गोबर खाद नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बिना गोबर खाद के भी सीधे तौर पर रासायनिक उर्वरकों के साथ अपनी फसल की बुआई कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात करेंगे सिंगल सुपर फास्फेट की। अगर आप सिंगल सुपर फास्फेट लेकर के उसके साथ में अपनी सरसों की फसल की बुआई करना चाहते हैं तो आपको प्रति एकड़ के हिसाब से दो बोरे ले लेने हैं सिंगल सुपर फास्फेट के और उनमें आपको मिला लेना है एक बैग यूरिया खाद का, क्योंकि किसान भाइयों सिंगल सुपर फास्फेट में नाइट्रोजन की मात्रा नहीं होती है, इसलिए दो सिंगल सुपर फास्फेट के बैग में एक बैग यूरिया खाद का जरूर मिला लेना चाहिए। और ले लेना है पोटास। ये मात्रा किसान भाइयों मैं आपको प्रति एकड़ के हिसाब से बता रहा हूँ। पोटास आपको ले लेना है 25 किलोग्राम एक एकड़ के लिए और आपको ले लेना है सल्फर 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। तो आप इन सभी उर्वरकों को एक जगह मिला ले, चाहे तो आप इसमें अपना सरसों का बीज भी मिला सकते हैं। और इन सबको अच्छे से मिलाने के बाद में आप अपने खेत में इनकी बुआई कर सकते हैं। बुआई कैसे करनी है वो मैं वीडियो में आगे थोड़ी देर में बताने वाला हूं, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं। बहुत से किसान भाई डीएपी के साथ में अपनी फसल की बुआई करना चाहते हैं तो उसके बारे में मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। तो उनको एक बैग प्रति एकड़ के हिसाब से ले लेना है डीएपी का। आपको इसमें यूरिया खाद बिल्कुल नहीं मिलाना है, ना ही इसमें कोई आवश्यकता है। और इसके साथ में आपको ले लेना है पोटास। पोटास आप ले लेंगे प्रति एकड़ के हिसाब से 25 किलोग्राम और किसान भाइयों इसमें आप 5 किलोग्राम मिला लेंगे सल्फर और इन सबको अच्छे से मिला लें। चाहे तो आप इसमें सरसों का बीज भी मिला सकते हैं। और इन सबको अच्छे से मिलाने के बाद में आप अपने खेत में इनकी बुआई कर सकते हैं या इनको डाल सकते हैं। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं किसान भाइयों खेत की तैयारी की कि ये उर्वरक हमें किस समय पर डालने हैं। तो देखिए, बहुत से किसान भाई कल्टीवेटर के द्वारा अपने खेत को तैयार करते हैं और अपनी सरसों की फसल की बुआई करते हैं। तो इसके लिए आपके खेत में सबसे पहले अच्छी मात्रा में नमी होनी चाहिए, यानी कि इतनी नमी हो कि आपके सभी बीज अच्छे से उग सके। और उसके बाद में आपको 3-4 जुताई काफ़ी अच्छी गहराई तक देनी है। और जब आपके खेत में 3-4 जुताई अच्छे से हो जाए तो किसान भाई उसके बाद में आप अपने खेत में थोड़ा पाटा लगा दें।
और पाटा लगाने के बाद में आपको ये उर्वरक व बीज बखेरने होते हैं या डालने होते हैं। तो किसान भाइयों, आपको यहाँ पर दो सावधानी रखनी है। पहली तो आपको ये बीज या उर्वरक दो बार डालने होते हैं, एक बार पूरब से पश्चिम की ओर, एक बार दक्षिण या उत्तर की ओर। तो दो बार डालने से आपका जो बीज है वह उर्वरक है सभी जगह पर बिल्कुल एक साथ फैल जाते हैं, इससे आपकी फसल बिल्कुल एक साथ उगती है। और दूसरी सावधानी किसान भाइयों आपको ये रखनी है, जब भी आप उर्वरकों के साथ में सरसों का बीज मिला लें तो जिस बर्तन से या जिस बैग से आप बुआई करने जा रहे हैं उसमें उर्वरकों की मात्रा कभी भी ज़्यादा ना लें, क्योंकि किसान भाइयों ज़्यादा उर्वरक व बीज की मात्रा एक साथ थैले में भरने से या बर्तन में लेने से होता क्या है, जब भी हम बुआई करते हैं और आगे को बढ़ते हैं तो वो थैला या बर्तन हिलता रहता है, उसमें जो डीएपी या सिंगल सुपर फास्फेट के दाने होते हैं वे मोटे होते हैं और सरसों के बीज का दाना काफ़ी बारीक होता है, तो हिलने के कारण सरसों का बीज नीचे जाना शुरू हो जाता है। इससे हमारी बुआई अच्छे से बीज की नहीं हो पाती है। तो आप जब भी बुआई करें थोड़ी थोड़ी मात्रा में, यानी कि तीन तीन चार चार किलो बीज व उर्वरक लेकर के तभी उसकी बुआई करें और बार बार थैले या बर्तन में नीचे तक हाथ निकालते रहें ताकि बीज व उर्वरक एक साथ मिलते रहे और पूरे खेत में बिल्कुल एक साथ हमारे बुआई हो सके। और किसान भाइयों, बीज व उर्वरक डालने के बाद में आपको अपने खेत की एक कल्टीवेटर से जुताई और करनी होती है, लेकिन वो जुताई आपको ज़्यादा गहराई तक नहीं करनी है, बहुत ही हल्की जुताई आपको करनी है। और एक जुताई करने के बाद में आप अपने खेत में पाटा लगा दे, उससे आपकी सरसों की फसल की बुआई हो जाती है। लेकिन बहुत से किसान भाई कल्टीवेटर की बजाय रूटर वेटर से अपने खेत की जुताई व बुआई करना चाहते हैं, तो उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। जो किसान भाई रूटर वेटर से जुताई करना चाहते हैं वो अपने खेत की एक जुताई रूटर वेटर से करवा ले, उससे काफ़ी अच्छी बारीक मिट्टी हो जाती है। और एक जुताई पूरे खेत की होने के बाद में आप अपने खेत में उर्वरकों की मात्रा व बीज को डाल दें। यहाँ पर आप चाहे सिंगल सुपर फास्फेट से बुआई करने जा रहे हैं, चाहे आप डीएपी के साथ में बुआई करना चाह रहे हैं, दोनों का तरीका एक ही रहेगा। बीज व उर्वरक डालने के बाद में आप उसमें एक बार और रूटर बेटा चलवा दे तो आपकी सरसों की बुआई हो जाती है। लेकिन यहाँ पर बहुत से किसान भाइयों का ये मानना होता है कि रूटर बेटा से हमारा जो सरसों का बीज है वो ज़्यादा गहराई में चला जाता है, रूटर बेटा से बुआई नहीं करवानी चाहिए। तो किसान भाइयों बिल्कुल सच नहीं है, आप रूटर बेटा से बिल्कुल बेफिक्र होकर के बुआई कर सकते हैं, क्योंकि मैं पिछले दो साल रूटर बेटा से बुआई करवा के देख चुका हूँ, काफ़ी अच्छी फसल मेरी उगती है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। आप रूटर बेटा से भी जुताई व बुआई कर सकते हैं। तो किसान भाइयों ये थी आज की जानकारी, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। एक नई जानकारी के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए सभी किसान भाई को नमस्कार।